जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इलेक्शन खत्म हो चुका है, गवर्नमेंट भी बन गई, मार्केट पे जो अनसर्टेनिटी थी वो चली गई और आप देख भी रहे हैं कि मार्केट अपना टिल डेट हाई क्रॉस कर रहा है। इसके साथ साथ दोस्तों ग्लोबल मार्केट में भी अब रेट कट होना शुरू हो चुका है। रिसेंटली ही यूके में रेट कट हुए हैं, कनाडा में भी रेट कट हुए हैं और अब माना जा रहा है कि आने वाले मीटिंग में फेड भी अपना रेट कट करेगा। बट दोस्तों अभी भी भारत में कई सारे ऐसे इन्वेस्टर हैं जो साइड लाइन पे बैठे हुए हैं, अब तक उन्होंने निवेश नहीं किया या फिर जो उनका निवेश था उन्होंने इलेक्शन से पहले निकाल लिया, तो अब वो वापस मार्केट में निवेश करना चाहते हैं। तो ऐसे समय में कहाँ निवेश किया जाए? तो दोस्तों एक नया Mutual Fund कोटक लेके आ रहा है जिसमें आप यहां से निवेश कर सकते हैं अगर आपका व्यू पॉइंट पांच साल से अधिक का है। तो आज के वीडियो में हम इस फंड के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों हम आगे बढ़ें उससे पहले एक अनुरोध रहेगा आप सभी से कि इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिए। आपको निवेश न करना है तो भी वीडियो को देखिए, फंड क्या करता है, कैसे काम करता है, एटलीस्ट वो तो आपको समझना मिलेगा। और अपने दोस्तों के साथ, परिवारजनों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों आपके कई सारे ऐसे दोस्त होंगे या परिवार में ऐसे व्यक्ति होंगे जो मार्केट में निवेश करना चाहते हैं बट उनको पता नहीं है कहाँ से शुरू करें, तो उनके लिए ये वीडियो हम तैयार कर रहे हैं। तो उन तक तो ये वीडियो आप ज़रूर पहुंचाइए, एटलीस्ट आप अपने दो दोस्तों के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों तो बढ़ते हैं आज के हमारे वीडियो की तरफ। आज का जो हमारा फंड है Kotak Mutual Fund, नया फंड लॉन्च कर चुका है। इस फंड का नाम है Kotak Special Opportunity Fund. दोस्तों ये NFO है, 10 जून से ये NFO ओपन हो चुका है, मतलब अभी भी ये NFO ओपन है और 24 जून तक ये NFO ओपन रहेगा। तो वीडियो में हम इस फंड के बारे में समझेंगे कैसे ये स्पेशल अपॉर्चुनिटी फंड काम करता है, किस प्रकार का इसका इन्वेस्टमेंट अप्रोच रहेगा, स्पेशल अपॉर्चुनिटी क्या होती है, ये सारी बातें आज के वीडियो में हम करने वाले हैं। तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। आगे बढ़े दोस्तों उससे पहले आपको हम बताना चाहेंगे, अगर आपको इस फंड में निवेश करना है या किसी और भी Mutual Fund में आपको निवेश करना है और अगर आप financial advisor की तलाश में हैं तो आप हमारे साथ निवेश कर सकते हैं। हम एक इंडिपेंडेंट Mutual Fund डिस्ट्रीब्यूटर हैं, हम किसी बैंक को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं, ना हम Kotak Mutual Fund को रिप्रेजेंट करते हैं, ना हम HDFC Mutual Fund को रिप्रेजेंट करते हैं। हम रिप्रेजेंट करते हैं हमारे कस्टमर को। जो कस्टमर का रिक्वायरमेंट होगा उसके लिए जो सबसे बेहतरीन फंड होगा उसमें हम उनको निवेश करवाते हैं उनके फाइनेंशियल गोल के हिसाब से। और क्योंकि आप हमारे फोन चैनल पे आए हैं तो आप बाकी सारे वीडियो भी हमारे देख सकते हैं। हम कई सारे स्टॉक पे भी इंडिविजुअल अपना रिसर्च भी रखते हैं, तो उसके हिसाब से हम कई सारे Mutual Fund के पोर्टफोलियो को स्क्रीन करते हैं और आपके लिए बेहतरीन फंड सिलेक्ट करके लेके आते हैं।
तो हमारे साथ निवेश करने के लिए आप हमें दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, कोटक स्पेशल अपॉर्चुनिटी फंड, तो ये स्पेशल अपॉर्चुनिटी क्या है? तो दोस्तों ये एक प्रकार का इन्वेस्टमेंट अप्रोच है जहां पे फोकस किया जाता है ऐसे यूनिक सिचुएशन का जिसके कारण एक वैल्यू उभर के आती है किसी भी कंपनी में या किसी भी सेक्टर के अंदर। ये यूनिक सिचुएशन क्या-क्या हो सकती है, कई सारी ऐसी स्पेशल अपॉर्चुनिटी बन सकती है मार्केट के अंदर कई सारे इवेंट के कारण, जैसे कि पॉलिसी चेंज हो गया। जैसे कि आप जानते हैं कि रिसेंटली नई गवर्नमेंट बनी है तो अब बजट भी आएगा तो कई प्रकार के नए पॉलिसी भी आ सकते हैं। अभी आप देखें तो रिसेंटली ही प्रधानमंत्री आवास योजना में अगर आप देखें पाँच करोड़ नए घर बनाने का अनाउंसमेंट किया गया है, तो ये एक प्रकार का बड़ा पॉलिसी डिसीजन ही हो गया। तो इससे कई प्रकार के इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी उभर के आ सकते हैं गवर्नमेंट पॉलिसी चेंज के कारण, तो वहां पे इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है इस फंड के अंदर। उसके बाद दोस्तों आप देखिए मर्जर एंड एक्वाजिशन के माध्यम से भी कई प्रकार के वैल्यू उभर के आ सकते हैं। उसके बारे में वीडियो में चर्चा करेंगे किस प्रकार से वैल्यू बनती है ऐसे सिचुएशन के कारण। इंडस्ट्री कंसोलिडेशन, दोस्तों आप जानते हैं जो बहुत ही पुराने लोग टेलीकॉम यूज कर रहे हैं, पंद्रह साल पहले कितनी सारी टेलीकॉम कंपनियां थी, यूनिनॉर, डोकोमो, वोडाफोन, आइडिया और अगर आप देखें एयरटेल, इसके अलावा रिलायंस कम्युनिकेशन, और आज देखें तो सिर्फ मेजरली तीन कंपनियां बची है। तो इंडस्ट्री में जब कंसोलिडेशन होता है तो जो बड़ा प्लेयर मार्केट शेयर गेन करता है वो बड़ा मार्केट कैप भी अचीव करता है। मैनेजमेंट चेंज, कई प्रकार के जब बड़े मैनेजमेंट चेंज होते हैं बड़े स्तर पे, तब भी कंपनी की दिशा और दशा बदल सकती है, तो वहां पे भी अपॉर्चुनिटी बनती है। डीमर्जर, दोस्तों डीमर्जर में बहुत बड़ी वैल्यू अनलॉक होती है। रिसेंटली ही अगर आप देखें रिलायंस में से जियो डीमर्ज हुआ और वो अगर आप देखें अच्छा कैसा शेयर परफॉर्म कर रहा है, और भी कई सारे डीमर्जर की स्टोरी मार्केट के अंदर है। तो डीमर्जर एक बहुत बड़ा वैल्यू अनलॉक क्रिएट करता है किसी भी बिजनेस हाउस के लिए, तो वहां पे भी स्पेशल सिचुएशन से उभर उभर के आती है जहां पे ये फंड अपना निवेश कर सकता है। इसके अलावा भी दोस्तों बायबैक, कभी-कभी जब शेयर में बहुत डीप वैल्यू होती है, मार्केट उसको रिकॉग्नाइज नहीं करता है, तब मैनेजमेंट आके करता है बड़ा बायबैक। दोस्तों तकरीबन दो हज़ार छः सात के आसपास जब एच यू एल का शेयर चल ही नहीं रहा था, फिर उनके मैनेजमेंट ने डिसाइड किया कि हमारे शेयर में डीप वैल्यू है। उन्होंने तकरीबन 2000 के आसपास बायबैक किया था, दो हज़ार पाँच छः के आस साल के आसपास, वहाँ से शेयर वन वे चला था, तकरीबन चार पाँच गुना हो गया था। रिसेंटली आप देखें पिछले साल एल एन टी ने अपना बड़ा बायबैक किया बहुत सालों के बाद, उसके बाद एल एन टी में भी बड़ी अगर आप देखें रफ्तार देखी गई थी। तो ऐसे बायबैक भी बड़ा अगर आप देखें ट्रिगर लेके आते हैं किसी भी बिजनेस के लिए, उनका अगर आप देखें डायरेक्शन चेंज करते हैं जब बड़ी वैल्यू होती है शेयर के अंदर और उसको मार्केट रिकॉग्नाइज नहीं करता है। और भी कई सारे ऐसे सिचुएशन उभर के आते हैं जिसके कारण अगर आप देखें शेयर में बड़ा वैल्यू अनलॉक होता है, और ऐसे स्पेशल सिचुएशन में आज का जो हमारा फंड है, जो NFO है, वो फोकस करेगा।
दोस्तों कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। सबसे पहले पॉलिसी चेंज। दोस्तों डिफेंस सेक्टर में बड़ा पॉलिसी चेंज हुआ। आत्मनिर्भर भारत डिफेंस में गवर्नमेंट का फोकस रहा है, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। और कई सारे अगर आप देखें जो इंपोर्ट आइटम थे उस पर एम्बार्गो लगाया, मतलब आप बाहर से वो आइटम नहीं ला सकते, भारत में ही आपको बनाना पड़ेगा। ये शुरू हुआ था अगस्त 2020 में, पहला रिस्ट्रिक्शन आया, फिर मई 2021 में दूसरा रिस्ट्रिक्शन आया और नवंबर 2021 में अगर आप देखें तीसरा रिस्ट्रिक्शन लिस्ट आया कि इस इस आइटम को आप बाहर से नहीं मंगा सकते हैं। दोस्तों ये जो स्टेप था उसके कारण जो भारत की डिफेंस कंपनियां हैं उनका अगर आप देखें पूरा का पूरा सिचुएशन ही चेंज हो गया। आप जानते हैं कि रिसेंटली ही डिफेंस सेक्टर ही सबसे ज़्यादा वेल्थ क्रिएशन सेक्टर रहा है पिछले एक साल के अंदर। जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, जब से ये अगर आप देखें 2020 से लेके अब तक, मतलब कि तकरीबन पिछले चार सालों के अंदर निफ्टी डिफेंस इंडेक्स 68 प्लस का सी ए जी आर से बढ़ा है। चार साल में 68 परसेंट सी ए जी आर बहुत ही बड़ा होता है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स जैसी कंपनी अगर आप देखें तकरीबन नौ गुना हुई है, बी एल जैसी कंपनी भी छः सात गुना हुई है, और भी कई सारी डिफेंस कंपनी की स्टोरी आप जानते हैं। तो ये एक सिंगल पॉलिसी अगर आप देखें चेंज था कि आप इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन लगाए, आत्मनिर्भर भारत पे फोकस करें, इसके कारण डिफेंस सेक्टर का अगर आप देखें पूरा का पूरा तो रंग रूप ही बदल गया और बड़ी वेल्थ वहाँ पे बनी है पिछले चार सालों के अंदर, आगे भी शायद बन सकती है। सेम वे पे दोस्तों पॉलिसी चेंज हुआ है आपका इलेक्ट्रॉनिक अगर आप देखें मैन्युफैक्चरिंग सेगमेंट के अंदर, यहाँ पे गवर्नमेंट पीएलआई स्कीम ऑफर कर रही है कि भारत में ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग हो, और ऊपर से अगर आप देखें तो टेलविंड आ रहा है चाइना प्लस वन का, तो इसके कारण भारत में इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग बढ़ रही है। यहाँ पे अगर आप देखें डिक्सन टेक जैसी कंपनी अगर आप देखें पिछले तकरीबन चार पाँच सालों में आठ गुना से ज़्यादा बढ़ी है। एम्बर एंटरप्राइज ये भी सिमिलर सेक्टर में काम करती है, ये की कंपनी अगर आप देखें थर्टी टू परसेंट के सी ए जी आर से बढ़ रही है पिछले पाँच छः सालों में, तो ये भी पॉलिसी सपोर्ट के कारण बढ़ रही है। तो ये ऐसे पॉलिसी सपोर्ट आगे भी आते रहेंगे। पी एल I scheme अभी भी है, कई सारे इंडस्ट्री को ये अभी भी बेनिफिट करेगी, तो वहाँ पर ये फंड अपना फोकस करता है। मर्जर एंड अक्वायरेशन, दोस्तों लिंडे इंडिया नाम की एक कंपनी है, इन्होंने एक जेवी किया, प्रेक्सियर एक कंपनी है उसके साथ 50-50 का ये जेवी था, तकरीबन मार्च 2020 में ही ये जेवी हुआ था। और दोस्तों तब से अब तक आप देखें लिंडे इंडिया का शेयर कैसा परफॉर्म किया है। तकरीबन छः पाँच चार साल पहले इसका मार्केट कैप था छः हज़ार करोड़ के आसपास का, पाँच हज़ार आठ सौ करोड़ प्रिसाइसली अगर आप देखें, और अब इस कंपनी का मार्केट कैप कितना, सत्तर हज़ार करोड़ का। चार साल में छः हज़ार करोड़ से सत्तर हज़ार, तकरीबन ये कंपनी दस गुना से ज़्यादा बढ़ी है। तो ये एक जेवी के माध्यम से बड़ा ट्रिगर कंपनी के लिए उभर के आया। कंसोलिडेशन, दोस्तों ये भी एक बड़ा इवेंट होता है, कई सारे जो बड़े बड़े सेक्टर है वहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा है और आगे भी होता रहेगा, जहाँ पे organise player market share gain करते हैं। एविएशन सेक्टर में रिसेंटली बड़ा कंसोलिडेशन हुआ।
दोस्तों, तकरीबन चार पाँच साल पहले जेट एयरवे नाम की एक बहुत ही पॉपुलर एयरलाइन हुआ करती थी, वो कोलैप्स हो गई, अब तो बंद ही है, अब तक उसका अगर आप कोई रेजोल्यूशन नहीं आया है। इसके कारण क्या हुआ, जो बड़ा प्लेयर है इंडिगो, जिसका मार्केट शेयर तकरीबन छः साल पहले हुआ करता था तकरीबन थर्टी फोर प्लस का, अब इंडिगो का मार्केट शेयर है तकरीबन सिक्सटी टू प्लस का। और अभी भी स्पाइस जेट भी अगर आप देखें इशू में है, गो एयर नाम की दूसरी एयरलाइन है वो भी इशू के अंदर है। तो आज के दिन इंडिया में सबसे बड़ी एयरलाइन एक मोनोपोली टाइप सिचुएशन हो चुकी है, जहाँ पे इंडिगो तकरीबन sixty five percent market share रखती है। उसके बाद अगर आप देखें एयर इंडिया और टाटा का जो जेवी है उसका बड़ा मार्केट शेयर है। तो ये भी एक कंसोलिडेशन हुआ। और आप देखेंगे तो इंडिगो का पिछले पाँच छः सालों का C H R twenty two percent के आसपास का है। तो ये भी एक बड़ा इंडस्ट्री में कंसोलिडेशन होता है और बाकी सारे इंडस्ट्री में भी कंसोलिडेशन हो रहा है, टेलीकॉम में हो रहा है और भी कई सारे इंडस्ट्री में आगे ये हो सकता है, उससे भी बड़ी अपॉर्चुनिटी बनती है। डीमर्जर दोस्तों ये एक बड़ा ट्रिगर बनता है किसी भी कंपनी के लिए, जब एक बिजनेस में से अलग बिजनेस डीमर्ज होता है तो बहुत बड़ी वैल्यू अनलॉक होती है। एक एग्जाम्पल है ओरिएंट ग्रुप। ओरिएंट पेपर नाम की एक कंपनी हुआ करती थी, उसने डीमर्जर शुरू किया। सबसे पहले उसमें से अगर आप देखें तो ओरिएंट पेपर में से ओरिएंट सीमेंट डीमर्ज हुआ, तकरीबन 2012 में ये डीमर्जर हुआ, 2017 में एक डीमर्जर हुआ था। उसके बाद फिर कंपनी ने डीमर्ज किया 2018 के आसपास ओरिएंट इलेक्ट्रिकल को। 10 साल पहले टोटल मार्केट कैप सिर्फ पूरे के पूरे बिजनेस का था ओरिएंट पेपर, और उसके अंदर जितने भी ये दो बिजनेस थे तकरीबन आप देखें तो 80-90 करोड़ के आसपास का। और अब देखें तो मार्केट कैप तीनों के तीनों बिजनेस का मिला के हो चुका है तकरीबन 9000 करोड़ के ऊपर का। तो जब डीमर्जर होता है तो बहुत बड़ी वैल्यू अनलॉक होती है बिजनेस के अंदर। रिसेंटली रिलायंस में डीमर्ज हुआ है, जियो अलग हुआ है, जियो फाइनेंस। इसके अलावा अगर आप देखें आईटीसी अपने होटल बिजनेस को डीमर्ज करने वाली है, रेमंड अपने लाइफस्टाइल बिजनेस को डीमर्ज करने वाला है, और भी कई सारे डीमर्जर स्टोरी उभर के आ सकते हैं। एच डी एफ सी में से अगर आप देखें H D F C life निकला, H D F C A M C निकला, तो ये जो डीमर्जर होता है उससे भी बड़ी वैल्यू अनलॉक होती है। तो ये कई प्रकार का ऐसे स्पेशल सिचुएशन है जहां पे निवेश की अपॉर्चुनिटी बनती है। दोस्तों एज ए इंडिविजुअल इन्वेस्टर कैसा ये स्पेशल सिचुएशन है, उसका इम्पैक्ट क्या होगा, उससे कितनी बड़ी वैल्यू अनलॉक होगी, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ये सब अगर आप देखें देखना और उसमें कॉल लेना मुश्किल होता है इंडिविजुअल के लिए। तो वहाँ पे फंड मैनेजर और उसका जो एनालिसिस होता है वो काम में आता है। जहाँ पे अगर आप देखें kotak mutual fund के पास बड़ी टीम भी है रिसर्च की, तो उसका भी फ़ायदा मिलता है, फंड मैनेजर भी अच्छा खासा एक्सपीरियंस रखते हैं। दोस्तों बढ़ते हैं आज के हमारे फंड की तरफ, Kotak Special Opportunity Fund. दोस्तों 10 जून से ये NFO, मतलब दो दिन पहले से ये NFO ओपन हो चुका है और 24 जून तक ये NFO ओपन रहेगा। इन्वेस्टमेंट अप्रोच कैसे देखें तो इनका इन हाउस पूरा का पूरा रिसर्च है, तो इनका इन हाउस इन्वेस्टमेंट अगर आप देखें थीसिस रहेगा, उसके हिसाब से स्टॉक सिलेक्ट किए जाएंगे। फ्लेक्सी कैप रहेगा, लार्ज कैप भी ले सकते हैं, मिड कैप भी ले सकते हैं, स्मॉल कैप भी ले सकते हैं, क्योंकि स्पेशल सिचुएशन कहीं पे भी आ सकती है। बॉटम अप इन्वेस्टमेंट अप्रोच रहेगी, मतलब किसी भी सेक्टर पे ध्यान नहीं दिया जाएगा, स्पेशल सिचुएशन जो इनका मेजर थीम है उस पर ही 80% पोर्टफोलियो रहेगा।
ग्रोथ एट रीजनेबल प्राइस इनका इन्वेस्टमेंट अप्रोच रहेगा। कोई भी प्राइस पे शेयर नहीं खरीदा जाएगा, अगर फेयर वैल्यू पे आपको शेयर मिल रहा है तभी निवेश किया जाएगा। इनके फंड मैनेजर है देवेंद्र सिंगल, 22 ईयर का इनके पास अनुभव है, कोटक के साथ पिछले 8 सालों से जुड़ा हुआ है, तो उनका भी अगर आप देखें तो अच्छा खासा अनुभव का बेनिफिट इस फंड को भी मिलेगा। दोस्तों तो ये फंड का डेटा भी आपके स्क्रीन पे आ रहा है, को-, कोटक स्पेशल सिचुएशन फंड, ये NFO ओपन हो चुका है। इसमें आप एसआईपी कर सकते हैं, 5 साल 10 साल की एसआईपी भी कर सकते हैं अगर आपके पास कैपिटल है। आप सोच रहे थे इलेक्शन के बाद मैं डालूंगा पैसा मार्केट के अंदर, तो ये सही समय है, आप अभी डाल सकते हैं क्योंकि NFO है तो यहाँ से धीरे धीरे पैसे आपके डिप्लॉय होंगे। मे बी आने वाले 1-2 महीनों के अंदर जब ये NFO क्लोज होगा 24 जून, उसके बाद पैसा डिप्लॉय होना शुरू होगा। उसके बाद बजट भी आने वाला है तो वो भी एक बड़ी इवेंट होगी, तो वहाँ पे आपके पास एक बड़ा टाइम फ्रेम रहेगा, 2-3 महीनों के अंदर पूरा का पूरा पैसा आपका डिप्लॉय होगा। तो आप अभी भी यहाँ पे लमसम कर सकते हैं अगर आपके पास बड़ा कैपिटल अवेलेबल है, लमसम के माध्यम से भी इस फंड में आप निवेश कर सकते हैं। आइडियली आपके पास 5 साल से ऊपर का टाइम फ्रेम होना चाहिए, तभी इस फंड में आपको निवेश करना है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों कोटक स्पेशल अपॉर्चुनिटी फंड, इस फंड में आप निवेश कर सकते हैं और इस फंड को आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। इस फंड में निवेश करने के लिए, हमारे साथ निवेश करने के लिए, जैसे कि आपके स्क्रीन पर डेटा आ रहा है, आप हमें संपर्क भी कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अनुरोध रहेगा दोस्तों कि वीडियो को एटलीस्ट 2 अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। यहाँ तक आए हैं और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल फ्री है। Thank you for watching. जय हिंद, जय महाकाल।